Welcome back बच्चों। आपको याद होगा लास्ट जो हमने टॉपिक पढ़ा था वो था क्रोमेटोग्राफी। हम इस समय separation of mixtures को स्टडी कर रहे हैं, ठीक है। आपको याद होगा जो टॉपिक हम स्टडी कर रहे हैं, uh, ये टॉपिक है separation of mixtures. किस तरह से आप मिक्सचर्स को सेपरेट कर सकते हैं, ठीक है। uh, ये टॉपिक हम अभी स्टडी कर रहे हैं। तो उसमें हमने जो पहला टॉपिक पढ़ा है वो क्रोमेटोग्राफी पढ़ा है। इससे और भी बहुत सारे टॉपिक्स हैं, लेकिन मैंने क्रोमेटोग्राफी आपको पहले पढ़ाया। तो चलते हैं, distillation टॉपिक हम पढ़ रहे हैं आज। तो distillation के साथ एक और टॉपिक हम पढ़ेंगे, उसको हम बोलते हैं fraction distillation. दोनों टॉपिक हम इकट्ठे पढ़ेंगे और आ, अंत में आ, इस वीडियो के हम समझेंगे कि दोनों के बीच में डिफरेंस क्या है। तो distillation टॉपिक क्या होता है पहले वो देख लेते हैं। Distillation एक ऐसा टॉपिक है जिसमें हम दो मिजिबल लिक्विड्स जो हैं, मिजिबल का मतलब क्या होता है, जो कंप्लीटली डिसॉल्व हो जाते हैं, एक दूसरे से सेपरेट करना उनको बहुत मुश्किल होता है। आप आ, समझ भी नहीं पाएंगे कि दोनों एक दूसरे से किस कितने ज़्यादा मिक्स हो गए हैं। आपके लिए उनको देखकर सेपरेट करना मुश्किल हो जाता है। जैसे जैसे अल्कोहल और वाटर, जैसे एसीटोन और वाटर, ठीक है, इनको सेपरेट करना जो है एक दूसरे से बिल्कुल मुश्किल हो जाता है। तो इस तरह के लिक्विड्स को हम कहते हैं कि ये मिजिबल लिक्विड्स हैं। तो मैं रिपीट कर रहा हूं, आप ध्यान से देखिएगा। Distillation का कंसेप्ट क्या है, what do you mean by distillation? Distillation is actually separating two miscible liquids. दो मिजिबल लिक्विड्स को सेपरेट करने के प्रोसेस को हम कहते हैं distillation. लेकिन यहां पर एक चीज का आपको ध्यान रखना है, हर चीज के लिए कंडीशन होती है और यहां पर भी एक कंडीशन है, और वो कंडीशन क्या है, वो दोनों लिक्विड्स जो हैं उनके बीच का बॉइलिंग पॉइंट का डिफरेंस जो है वो सफिशिएंट डिफरेंस होना चाहिए। कम से कम कम से कम 20 से 50 केल्विन का डिफरेंस जो है दोनों के बॉइलिंग पॉइंट में होना चाहिए। तो मैं रिपीट कर रहा हूं, आप ध्यान से सुनिएगा। Distillation कंसेप्ट हम पढ़ रहे हैं। Distillation कंसेप्ट में सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है? सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि distillation के बारे में समझना जरूरी है कि distillation कहाँ किया जाता है। Distillation किया जाता है दो मिजिबल लिक्विड्स में। दो मिजिबल लिक्विड्स जैसे वाटर और एसीटोन, ये दोनों कंप्लीटली डिसॉल्व हो जाते हैं एक दूसरे में, ठीक है। आपको देखकर सेपरेट करना मुश्किल होता है इनको। तो फिर इनको सेपरेट करने के लिए क्या प्रोसेस यूज करते हैं हम? Distillation का प्रोसेस यूज करते हैं। मैं आगे बताऊंगा कि किस तरह से इनको सेपरेट किया जाता है, लेकिन इस प्रोसेस का नाम होता है distillation. और यहां पर एक कंडीशन होती है, दोनों मिजिबल लिक्विड्स जो हैं उनके बॉइलिंग पॉइंट का डिफरेंस जो है 20 से 50 केल्विन के बीच में कम से कम होना चाहिए, जैसा कि यहाँ पर है। और यहाँ पर और मैंने एग्जाम्पल दिए हैं, ईथर और टॉलिन भी इसकी एग्जाम्पल है, हेक्सेन और टॉलिन भी इसकी एग्जाम्पल है। तो चलते हैं आगे।
distillation देखिए, ये आपकी बुक से ही ली गई पिक्चर है और आप इसको ध्यान से समझिएगा। यहाँ पर देखिए ये अरेंजमेंट आप देख पा रहे होंगे। इस अरेंजमेंट में क्या-क्या है। सबसे पहले एक राउंड बॉटम फ्लास्क आप देख पा रहे होंगे जिसके अंदर mixture of acetone and water है। ठीक है जी, इसमें आपने क्या किया, इस distillation फ्लास्क में आपने मिक्सचर ले लिया एसीटोन का और वाटर का। एक और अरेंजमेंट है, इसको हम बोलते हैं वाटर कंडेंसर। ठीक है, वाटर कंडेंसर के बारे में मैं जब आपको बता रहा हूँ तो एक बात आप ध्यान दीजिएगा, आप देख पा रहे होंगे यहाँ से एक लिक्विड जो है बाहर आ रहा है, इसका मतलब ये वाला पोर्शन जो है ये हॉलो है। ठीक है जी, ये हॉलो पोर्शन है। तो जब आप मिक्सचर लेते हैं एसीटोन का और वाटर का और उसको आप हीट करते हैं, देख देख पा रहे होंगे यहाँ पर हीट कर रहे हैं हम, तो हीट करने पर क्या होगा, इसका टेम्परेचर जो है, इस मिक्सचर का टेम्परेचर जो है ये बढ़ना शुरू हो जाता है। और सबसे पहले क्या होता है, एसीटोन जो होता है वो इवेपोरेट होता है और ऊपर की तरफ मूव कर जाता है। ठीक है जी, एसीटोन ऊपर की तरफ मूव करता है और सिंस ऊपर से ये पोर्शन जो है ब्लॉक्ड है तो बाहर की तरफ एसीटोन निकल नहीं सकता, तो उसको कहाँ जाना है, उसको इस कंडेंसर में एंटर होना है। आप देख पा रहे होंगे ये कंडेंसर है, यहाँ पर ये एंटर होना शुरू हो जाता है। ठीक है, इस, इस हॉलो पोर्शन में, ये जो, ठीक है जी, ये जो हॉलो पोर्शन है इसमें ये एंटर हो जाता है। अब ये कंडेंसर है, कंडेंसर होने का मतलब क्या है कि इसका टेम्परेचर जो है वो लो है, और इसका लो टेम्परेचर का रीज़न ये होता है कि आपने इसके अंदर कोल्ड वाटर जो है, ये, ये एक इनलेट बना हुआ है, यहाँ से आपने कोल्ड वाटर एंटर कराना है, और उसके कारण क्या होगा, ये जो ये वाला पोर्शन जो है, ठीक है, ये पाइप लाइक स्ट्रक्चर जो है, ये हॉलो सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर जो है, इसके अंदर से उन वेपर्स ने बाहर निकलना है, तो इस पाइप का टेम्परेचर भी जो है वो लो हो जाता है। ठीक है ना, आप देख रहे होंगे ये अंदर से आ रही है पाइप, है ना, है ना, तो इसका टेम्परेचर भी क्या हो जाता है, लो हो जाता है। और इसका टेम्परेचर लो होने के कारण इसके अंदर जो वेपर्स जाते हैं, जो वेपर्स इसके अंदर एंटर, यहाँ से जो वेपर ऊपर की तरफ जा रहे हैं वो कहीं और नहीं जा पाएंगे, तो वो यहीं पर जाएंगे। ठीक है, वो इस हॉलो पाइप में जाएंगे, और जब वो इस हॉलो पाइप में जाते हैं तो सिंस उनका टेम्परेचर लो हो जाता है, वो कंडेंस होते हैं और लिक्विड में कन्वर्ट हो जाते हैं, और लिक्विड में कन्वर्ट होकर वो इस बीकर में जो है वो इकट्ठा होना शुरू हो जाते हैं। तो मैंने आपको बताया सबसे पहले जो इवेपोरेट होगा वो क्या है, वो एसीटोन है। एसीटोन यहाँ से इवेपोरेट होकर इस बीकर में इकट्ठा हो जाता है। तो इस तरह से वाटर और एसीटोन को सेपरेट कर लिया जाता है।
I am sure कि आपको ये कंसेप्ट समझ आया होगा। इस फ्लास्क को बोलते हैं distillation फ्लास्क, ठीक है। distillation के लिए ये अरेंजमेंट हमें करनी पड़ती है। मैं फिर से एक बार रिपीट कर देता हूँ, मैंने आपको अभी भी क्या समझाया, मैंने आपको distillation का कंसेप्ट समझाया, distillation क्या होता है मैंने आपको ये बताया, और distillation में आपने एक चीज़ समझी कि यहाँ पर दो मिजिबल लिक्विड्स होते हैं और ये ऐसे मिजिबल लिक्विड्स होते हैं जिनके बॉइलिंग पॉइंट का डिफरेंस जो है वो 20 से 50 केल्विन के बीच में कम से कम होना चाहिए। और फिर मैंने आपको नीचे एक एग्जाम्पल दिया और बताया कि ये क्या है, ठीक है, किस तरह से और किन सबस्टेंसेस का ऐसा हो सकता है। थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं distillation के लिए। फिर मैंने आपको एक अरेंजमेंट बताया। यहाँ पर हमने डिस्कस किया एसीटोन और वाटर का मिक्सचर जो है उसमें से आप किस तरह से वाटर को या एसीटोन को सेपरेट कर सकते हैं। मैंने आपको बताया कि एक राउंड बॉटम फ्लास्क आपने लिया जिसको distillation फ्लास्क यहाँ पर बोल रहे हैं, हीट किया और इवेपोरेशन हुई, इवेपोरेट होकर जो वेपर्स हैं वो इस कंडेंसर में एंटर करते हैं और कंडेंसर का टेम्परेचर लो होने के कारण क्या होता है, वो कंडेंस होकर पानी जो है, सॉरी लिक्विड जो है वो नीचे पड़े एक बीकर में इकट्ठा होना शुरू हो जाता है। और ये लिक्विड क्या है, एसीटोन। ये आपने याद रखना है। चलते हैं थोड़ा सा और आगे। अब हम बात करते हैं fraction distillation की। fraction distillation क्या है, what do you mean by fractional distillation? ठीक है जी, fraction distillation क्या है इसके बारे में हम बात कर लेते हैं। fraction distillation भी distillation की एक टाइप है, लेकिन यहाँ पर एक स्पेशल डिवाइस का यूज़ किया जाता है, एक स्पेशल बॉडी का यूज़ किया जाता है इस प्रोसेस को परफॉर्म करने के लिए। उसको हम बोलते हैं फ्रैक्शनेटिंग कॉलम। ठीक है जी, fraction distillation में रिपीटेड डिस्टिलेशंस और कंडेंसेशंस होती हैं। रिपीटेड डिस्टिलेशंस मतलब बार बार distillation का फिनोमेना होता है एक ही डिवाइस के अंदर, एक ही बॉडी के अंदर या एक ही इंस्ट्रूमेंट के अंदर, और बार बार कंडेंसेशन होती है और वो उस कंडेंसेशन के बाद अलग अलग जगहों पर जो आपकी, जो आपको जो विजिबल लिक्विड्स चाहिए होते हैं वो सेपरेटली कंडेंस होकर सेपरेट हो जाते हैं। ठीक है जी, तो इसके लिए बहुत सारे आप, ये fraction distillation एक ऐसा टॉपिक है जिसके बारे में आपने पहले भी सुना होगा। I am sure कि जब सेवन्थ एट्थ में आपने कभी पेट्रोलियम और पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स के बारे में पढ़ा होगा तो उस समय बताया गया होगा कि पेट्रोलियम कैसे बनता है, पेट्रोलियम को कैसे सेपरेट किया जाता है डिफरेंट कंपोनेंट्स में। ये ज़रूर आपको बताया गया होगा और उस समय आपको बताया गया होगा कि प्रोसेस का नाम है fraction distillation. ठीक है, तो चलते हैं आगे। ये है fraction distillation के लिए लैब में यूज़ होने वाली डिवाइस। ये लैब में यूज़ होने वाली डिवाइस है, लेकिन जब बड़े स्तर पर कहीं पर प्रोडक्शन किसी चीज़ की की जाती है या बड़े लेवल पर प्योरिफिकेशन की जाती है, जैसे पेट्रोलियम की मैंने एग्जांपल दिया, तो वहाँ पर ये डिवाइस यूज़ में लाया जाता है, ये लैब में यूज़ में लाया जाता है। तो देखिए, यहाँ पर आप समझ लीजिए कि हम जिसके बारे में बात कर रहे हैं ये अल्कोहल और वाटर का मिक्सचर है। ठीक है जी, किसका मिक्सचर है? अल्कोहल और वाटर का मिक्सचर। ये अल्कोहल और वाटर का मिक्सचर है और आप इसको हीट करते हैं। हीट करने पर क्या होगा आप देख पा रहे होंगे, वैसे तो ये पूरी तरह से कॉक फिटेड है, जिसके कारण क्या हो रहा है, ये पूरी तरह से सील हो रहा है, लेकिन बीच में थोड़ा सा पार्ट ऐसा है जिसमें से जो वेपर्स उठेंगे वो ऊपर की तरफ जा पाएंगे। और ये कहाँ जा रहे हैं ये भी आपको पता होना चाहिए। ये इस पार्ट को हम कहते हैं फ्रैक्शन, ये देख लीजिए, we call it fractionating column. ये फ्रैक्शनेटिंग कॉलम है। ये बेसिकली ब्लॉक्स हैं, छोटे छोटे मार्बल होंगे या कुछ भी होगा। आ, ये ये जो वेपर्स ऊपर की तरफ जा रहे हैं उनके लिए ये रुकावट है। ठीक है जी, और यहाँ से पेनिट्रेट करके वेपर्स ऊपर की तरफ जा रहे हैं और जब ये ऊपर की तरफ जाएंगे तो यहाँ पर एस्केप करने के लिए कोई जगह नहीं होगी। आप देख पा रहे होंगे ये पोर्शन भी ऊपर से सील्ड है, तो वेपर्स बाहर नहीं निकल सकती। ये कहाँ जाएंगी? आगे वही है, ये इस तरफ इनका मूवमेंट होगा। ठीक है जी, ये इस तरफ से मूव करेंगे। यहाँ पर भी ये कॉर्क फिटेड है, सील्ड है पूरा, लेकिन बीच में ये जो ये फनल जो है इसके लिए छोटी सी जगह बनी हुई है और यहाँ से ये पेनिट्रेट करके यहाँ पर एंटर कर जाएगी। ठीक है, अब देखिए ध्यान से आप, यहाँ पर भी ये वाटर कंडेंसर का ही यूज़ किया गया है। वाटर कंडेंसर बिल्कुल वैसा ही है जैसा पहले आपने देखा था। यहाँ से ठंडा पानी जो है एंटर करेगा। ओके, ये ठंडा पानी जब अंदर एंटर करेगा तो उसके कारण क्या होगा, वाटर कंडेंसर का टेम्परेचर गिर जाएगा और ये जो वेपर्स ऊपर की तरफ आए हैं ये अल्कोहल के वेपर्स होंगे। तो ये वेपर्स जो ऊपर की तरफ आए हैं, अब क्या होगा, ये कंडेंस होना शुरू होंगे और इस फनल में, इस बीकर में सॉरी, ये जो है ये इकट्ठे हो जाएंगे। ठीक है जी, यहाँ पर इकट्ठे हो जाएंगे। और यहाँ पर मैंने आपको बताया जो आपने मिक्सचर लिया था वो कौन सा था, वाटर और अल्कोहल का, और यहाँ पर आकर प्योर अल्कोहल जो है वो इकट्ठा हो गया। थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। fraction distillation और बहुत जगहों पर यूज़ होता है, मैंने आपको पहले बताया। अब मैंने जैसा आपको बताया पीछे fraction distillation के बारे में आपने सेवन्थ एट्थ में पढ़ा होगा जब पेट्रोलियम के बारे में आप पढ़ रहे थे। तो, तो देखिए ये अरेंजमेंट है पेट्रोलियम का। पेट्रोलियम की fraction distillation में क्या होता है, यहाँ से क्रूड ऑयल को एंटर कराया जाता है। ये एक फर्नेस है, किल्न है, जहाँ पर इस क्रूड ऑयल को गर्म किया जाता है और बहुत ज़्यादा टेम्परेचर होता है इसका, और गर्म होने के बाद ये वेपर्स की फॉर्म में ऊपर की तरफ मूव करना शुरू करते हैं। अब पेट्रोलियम बहुत सारी चीज़ों का मिक्सचर है, तो अलग-अलग चीज़ों का मिक्सचर है, तो अलग-अलग चीज़ें जो हैं अलग-अलग हाइट पर जाकर कंडेंस होती हैं।
यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर ये कंपार्टमेंट्स बने होते हैं जहाँ पर अलग-अलग कंपार्टमेंट्स में जाकर चीज़ें जो हैं वो कंडेंस होती हैं और सेपरेट कर ली जाती हैं। आप देख सकते हैं, ठीक है। लेकिन आज हम पढ़ेंगे किस तरह से हवा से डिफरेंट गैसेस को सेपरेट किया जा सकता है। वो भी fraction distillation से ही होता है, लेकिन उसके लिए अरेंजमेंट कुछ इस तरह से है। सबसे पहले क्या किया जाता है, हवा को यहाँ से फिल्टर करके एंटर करवाया जाता है। फिल्टर करके हवा जो है यहाँ से एंटर होती है, ठीक है। ये फिल्टर लगा हुआ है और इस फिल्टर को पेनिट्रेट करके हवा जो है अंदर एंटर करती है। ये साफ़ सुथरी हवा जब अंदर एंटर करती है तो यहाँ पर आकर इसको कंप्रेस किया जाता है। आप देख पा रहे होंगे ये और ये, ये कंप्रेस करने के काम आते हैं, हवा को कंप्रेस करने के काम आते हैं, ठीक है जी। ये आगे पीछे मूव कर सकते हैं और जब ये आगे की तरफ मूव करते हैं तो हवा जो यहाँ पर भर जाती है इस कंपार्टमेंट में वो कंप्रेस हो जाती है। जब हवा कंप्रेस होती है तो उसका टेम्परेचर भी राइज कर जाता है और वो गर्म हवा जो है यहाँ से मूव करके इस तरफ मूव करके इस तरफ चली जाती है, ठीक है जी। आप ध्यान से देखिएगा रास्ता, इस तरफ से होकर फिर इस तरफ से होकर फिर इस तरफ, ठीक है जी। ये गर्म हवा जो है इस तरह से मूव करती है। अब ये जो कंपार्टमेंट आप देख रहे हैं, ये कंपार्टमेंट, ये बेसिकली एक ऐसा कंपार्टमेंट है जहां पर, एक बार फिर से रिपीट करते हैं। सबसे पहले क्या होगा, देखिए दोबारा से देख लीजिए, मैं दोबारा से रिपीट कर रहा हूं आपके लिए। यहाँ पर एक फ़िल्टर लगा हुआ है, हवा यहाँ से एंटर करती है, ठीक है जी। हवा को यहाँ से पंप किया जाता है, रश करवाया जाता है अंदर की तरफ, और ये अंदर की तरफ एंटर करती है। और जब ये एंटर, अंदर की तरफ एंटर करती है तो यहाँ पर एक कंपार्टमेंट आप देख पा रहे होंगे। ये कंपार्टमेंट जो है यहाँ पर इस हवा को कंप्रेस किया जाता है। कंप्रेस करने के लिए आप देख लें, ये दो पार्ट्स आपको दिखाई दे रहे होंगे। इनका काम होता है हवा को कंप्रेस करना। हवा को कंप्रेस करने का मतलब है हवा के जो पार्टिकल्स हैं, एयर के जो पार्टिकल्स हैं, they must be allowed to come together, come close to each other. और जब वो करीब आते हैं, जब कंप्रेशन होता है तो कंप्रेशन के बाद क्या होता है, टेम्परेचर जो है उस एयर का बढ़ जाता है। और फिर ये हॉट एयर जो है यहाँ से एंटर करती है, ये डायरेक्शन आप देख पा रहे होंगे, ठीक है, यहाँ से इस तरफ होकर, ठीक है, ये हॉट एयर जो है एक दूसरे कंपार्टमेंट में एंटर करती है। ये कंपार्टमेंट ये है। ये कंपार्टमेंट कुछ वैसा ही काम करता है जैसे आपने देखा होगा distillation में जो काम, distillation के प्रोसेस में जो काम वाटर कंडेंसर ने किया था, वही काम इस कंपार्टमेंट का होता है यहाँ पर, ठीक है जी। तो अब यहाँ पर क्या है, ये ये पाइप्स आप देख रहे होंगे, ये कॉइल्ड पाइप्स देख रहे होंगे। यहाँ इस इन कॉइल्ड पाइप्स में कूलेंट डाला जाता है। कूलेंट क्या है? फ्रीजिंग वाटर, ठीक है, फ्रीजिंग कोल्ड वाटर इसमें डाला जाता है। और ये हॉट एयर जब इस कंपार्टमेंट में आती है और इन पाइप्स के कॉन्टैक्ट में आती है तो इन पाइप्स के कॉन्टैक्ट में आने के कारण क्या होता है, इसका टेम्परेचर जो है गिर जाता है, क्योंकि ये पाइप्स जो हैं ये कूलेंट कैरी कर रही हैं, फ्रीजिंग कोल्ड वाटर को कैरी कर रही हैं, तो इनके कॉन्टैक्ट में आने के कारण ये हॉट एयर जो है ये it becomes cold compressed air, ठीक है जी, ये ठंडी हवा में कन्वर्ट हो जाती है और ये ठंडी हवा यहाँ से होकर इस तरफ जाती है, ठीक है जी। मैं फिर से रिपीट कर दूं, ये ठंडी हवा जो है यहाँ से होकर आप देख पा रहे होंगे इस तरफ से मूव कर जाती है। और यहाँ पर एक और कंपार्टमेंट आप देख पा रहे हैं, ये कंपार्टमेंट, ठीक है, इस कंपार्टमेंट के अंदर सेपरेटर लगा होता है। सेपरेटर का काम होता है जो सॉलिड पार्टिकल्स हैं उनको सेपरेट करना। और यहाँ पर सॉलिड पार्टिकल्स क्या होते हैं पता? यहाँ पर सॉलिड पार्टिकल्स होते हैं कार्बन डाइऑक्साइड जो कंप्रेस हो गई होती है वो आइस में कन्वर्ट हो चुकी होती है, और यहाँ सेपरेटर में क्या होता है, सेपरेटर से वो सेपरेट कर दी जाती है, नीचे की तरफ आ जाती है। यहाँ पर ड्राई आइस को इकट्ठा कर लिया जाता है। ड्राई आइस मैं फिर से बता दूं, ड्राई आइस क्या होता है? ड्राई आइस जो है वो जब कार्बन डाइऑक्साइड को आप कंप्रेस करते हैं, ठीक है, तो ड्राई आइस की फॉर्मेशन होती है, ठीक है। ड्राई आइस जो है डायरेक्टली सबलाइम होती है किसमें? कार्बन डाइऑक्साइड में, ये आपने पढ़ा हुआ है। तो ड्राई आइस को यहाँ पर सेपरेट कर लिया जाता है, लेकिन अभी भी यहाँ से सिर्फ कार्बन डाइऑक्साइड ही सेपरेट हुआ ना। अगर कार्बन डाइऑक्साइड सेपरेट हुआ तो बाकी चीज़ें, बाकी जो गैसेस हैं वो लिक्विफाई हो चुकी होती हैं और वो आगे की तरफ बढ़ जाती हैं, ठीक है जी। और लिक्विड एयर जो है यहाँ पर इकट्ठा होता है और यहाँ पर इकट्ठा होकर उसको आगे की तरफ एक जेट की हेल्प से आगे प्रेशर के साथ भेजा जाता है एक दूसरे कंपार्टमेंट में, और ये है वो कंपार्टमेंट, इसको fractional distillation कॉलम कहा जाता है। अलग अलग गैसेस जो हैं वो अलग अलग हाइट पर सेपरेट हो जाती हैं। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे सबसे ऊपर जो है नाइट्रोजन सेपरेट होता है, फिर आर्गॉन और आ, बाकी जो है वो ऑक्सीजन जो है वो लिक्विड फॉर्म में आगे बढ़ जाता है और एक बड़े से कंटेनर में उसको इकट्ठा कर लिया जाता है, ठीक है। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, आप ध्यान से सुनिएगा। यहाँ सेपरेटर में क्या हुआ, कार्बन डाइऑक्साइड को सेपरेट कर दिया गया और बाकी जो एयर है, कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़कर बाकी एयर जो है वो लिक्विफाइड फॉर्म फॉर्म में आगे बढ़ जाती है और यहाँ पर एक जेट बनाया गया होता है जिससे लिक्विड एयर को बड़े प्रेशर के साथ आगे फॉरवर्ड किया जाता है। और आपको पता है नाइट्रोजन सॉरी जो लिक्विड एयर है और बहुत सारी चीज़ें कैरी करती है, उसमें मेन जो होते हैं नाइट्रोजन होता है, ऑक्सीजन होता है, आर्गॉन होता है, ठीक है। नाइट्रोजन जो है सबसे ऊपर वाले पार्ट में, आर्गॉन जो है उससे नीचे वाले पार्ट में और सबसे नीचे वाले पार्ट में लिक्विड, ठीक है, लिक्विड ऑक्सीजन। तो FRACTIONAL DISTILLATION FRACTIONAL DISTILLATION वाला ये जो कॉलम है, फ्रैक्शनेटिंग कॉलम जिसको हम बोलते हैं, उसमें सबसे ऊपर वाले पार्ट में क्या होगा, इस पार्ट में, इस पार्ट से नाइट्रोजन सेपरेट हो जाता है, बाहर निकाल लिया निकाल दिया जाता है और उसको इकट्ठा कर लेते हैं। और दूसरा जो पार्ट है वो ये है, इस पार्ट से आर्गॉन को सेपरेट कर लिया जाता है। और तीसरा पार्ट जो है वो कौन सा है, वो ये है, यहाँ से लिक्विड ऑक्सीजन जो है इस बड़े से कंटेनर में इकट्ठा कर लिया जाता है और उसको बाद में सेपरेट कर लिया जाता है। I am sure कि अभी दो आपने जो कंसेप्ट पढ़े हैं, DISTILLATION, FRACTIONAL DISTILLATION, ये आपको अच्छे से समझ आए होंगे। अब जो आगे मैं आपको बताने जा रहा हूं वो FRACTIONAL DISTILLATION और DISTILLATION के बीच का डिफरेंस है। तो FRACTIONAL DISTILLATION और सिंपल DISTILLATION के बीच में क्या डिफरेंस है ये हम स्टडी करेंगे। सबसे पहले देखते हैं FRACTIONAL DISTILLATION। It is used to separate liquids with closer boiling points. FRACTIONAL DISTILLATION में ऐसे लिक्विड्स को सेपरेट किया जाता है जिनके boiling points they are quite close to each other. That is why पिछले यहाँ पर आपने जो मिक्सचर लिया था वो वाटर और अल्कोहल का था, क्योंकि वाटर और अल्कोहल के बॉइलिंग पॉइंट के बीच में ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता, ठीक है। लेकिन सेम बात जो है हम सिंपल DISTILLATION के लिए नहीं बोल सकते। सिंपल DISTILLATION के केस में क्या होता है आप देख पा रहे हैं, simple DISTILLATION is used to separate liquids with boiling point gaps of at least 50 degrees, ठीक है जी। यहाँ पर क्लोजर बॉइलिंग पॉइंट्स है, यहाँ पर बॉइलिंग पॉइंट थोड़ा सा ज़्यादा है, ठीक है जी। अब दूसरा देखिए इसका यूज़ क्या है, इसमें इसको किस तरह से यूज़ किया जाता है। इसमें फ्रैक्शनेटिंग कॉलम की ज़रूरत पड़ती है। FRACTIONAL DISTILLATION ये है, FRACTIONAL DISTILLATION आपने, ये FRACTIONAL DISTILLATION और ये सिंपल DISTILLATION है, ठीक है जी। FRACTIONAL DISTILLATION जो है उसमें किसकी ज़रूरत पड़ती है, फ्रैक्शनेटिंग कॉलम की ज़रूरत पड़ती है। लेकिन सिंपल DISTILLATION जो है उसमें एक सिंपल कंटेनर होता, एक सिंपल डिवाइस होता है जिसमें दो फ्लास्क होते हैं और एक कंडेंसर होता है। चलते हैं थोड़ा सा और आगे।
अब हम बात करते हैं FRACTIONAL DISTILLATION में process has to be repeated several times. मैंने आपको बा-, बार-बार बताया कि FRACTIONAL DISTILLATION में, अ, DISTILLATION और कंडेंसेशन बार-बार की जाती हैं, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं होता। ठीक है जी, थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। FRACTIONAL DISTILLATION can not be use to separate a solvent from a solute. It can not be use to separate a solvent from a solute, but this is possible here. Can be use to separate a solvent from a solute. ठीक है जी, थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर मैंने आपको पहले भी एग्जाम्पल दिया था, अ, क्रूड ऑयल रिफाइनिंग, इसमें आप बोल सकते हैं। और आपको याद होगा DISTILLATION में मैंने आपको एक और एग्जाम्पल दिया था, वो है सी वाटर का। सी वाटर को क्या किया जाता है, गर्म किया जाता है, पानी इवेपोरेट होता है, अ, उसकी डिस्ट-, उसको कंडेंस करके एक जगह पर इकट्ठा कर लिया जाता है डिस्टिल्ड वाटर को, और पीछे क्या बच जाता है, पीछे बच जाती है सॉल्ट। ठीक है, और उस सॉल्ट की रिक्रिस्टलाइजेशन की जाती है और इस तरह से नमक जो है बनाया जाता है। बड़ा महंगा प्रोसेस होता है ये, इसीलिए, अ, हमारे देश में इस तरह से ज़्यादा नहीं किया जाता, दूसरे तरीक़ों से, अ, नमक जो है वो ज़्यादा बनाया जाता है। I am sure कि ये कॉन्सेप्ट जो है आपको बड़े अच्छे से समझ आया होगा। मैं फिर भी आपके लिए एक बार रिपीट कर देता हूँ कि FRACTIONAL DISTILLATION और सिंपल DISTILLATION में अंतर क्या है। मैंने जैसा आपको बताया, यहाँ पर क्लोजर बॉइलिंग पॉइंट्स की बात होती है, यहाँ पर बॉइलिंग पॉइंट्स कम से कम 50 डिग्री सेल्सियस होना चाहिए। ये फ्रैक्शनेटिंग कॉलम की हेल्प से होती है। ये एक सिंपल, आ, डिवाइस है जिसमें दो फ्लास्क और एक कंडेंसर है। ठीक है जी, यहाँ पर जो है प्रोसेस जो है बार-बार DISTILLATION और कंडेंसेशन की जाती है, यहाँ पर ऐसा नहीं होता है। इसके अलावा मैंने आपको बताया यहाँ पर can not be use to separate a solvent from a solute, it can be use to separate a solvent from a solute. Crude oil की रिफाइनिंग एक एग्जाम्पल हो सकता है FRACTIONAL DISTILLATION का, और प्यूरिफिकेशन ऑफ सी वाटर जो है एक एग्जाम्पल हो सकती है किसकी, सिंपल DISTILLATION की। I am sure कि आज का, आ, लेक्चर आपको बड़े अच्छे से समझ आया होगा। देखिए, मैं बार-बार बोलता हूँ और ये बात फिर से रिपीट कर रहा हूँ, जब आपको कोई चीज़ समझनी होती है तो हाथ में एक नोटबुक, एक पेन लेकर ज़रूर, अपने सामने नोटबुक पेन लेकर ज़रूर बैठा कीजिए और कुछ चीज़ें जो नोट करने वाली होती हैं उनको नोट किया कीजिए। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। अपना ध्यान रखिए।